ओके, तो दिस इज़ अ वीडियो। इस uh, जैसे मैंने लास्ट वीडियो में कहा था, डबली लिंक लिस्ट का जो एल्गोरिदम हमने किया उसको इम्प्लीमेंट करते हैं सी प्रोग्रामिंग के through. But before you go forward, मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ एक uh, मैंने जो पहले अपलोड किया हुआ था singly link list through C, वो वीडियो पहले देख लो, यहाँ पे फिर आना, क्योंकि uh, आध क्योंकि मैं बहुत कुछ स्किप करने वाला हूँ। Assuming that you have you know the facts about the pointers and the structures and what is malloc, all these things you know, and यही अज्यूम करके मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ओके, तो ये तो पता ही है, S T D I O conio देना पड़ता है, कोनियो देना पड़ता है अगर तुम टर्बो में कर रहे हो और वॉइड मेन लिख रहे हो, गेट एज फंक्शन देना पड़ेगा, उसके लिए कोनियो देते हैं। अच्छा, तो स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर से मैंने कहा था मैं स्ट्रक्चर से क्या कर सकता हूँ, मैं अपना तरह का, मैंने मेरा जैसा मर्ज़ी मैं उस तरह का यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप बना सकता हूँ। तो हमने क्या बनाया, हमने बनाया है एक ऐसा नोड जिसके तीन हिस्से हैं। एक जो कि है पॉइंटर, पॉइंटर क्या होता है, मेमोरी एड्रेस रखने का, तो एक पॉइंटर है फॉरवर्ड, सो यहाँ पे फॉरवर्ड एक पॉइंटर है जो पॉइंट कर सकता है किस तरह का डेटा को, किस तरह का हमारे जैसे नोड, जैसे कि वो पॉइंट कर पाएगा एक और इसी तरह अपनी तरह के नोड को पॉइंट कर पाएगा, जिसे हम फॉरवर्ड कहते हैं। और इंट इंफॉर्मेशन, मैं इंटीजर कैरेक्टर स्ट्रिंग कुछ भी मैं रख सकता हूँ, मेरा मर्जी, तो मैंने इंटीजर इन्फो रखा है। तो ये जो है ये इन्फो के लिए है। और स्ट्रक्ट्स नोड पॉइंटर दूसरा है, ये भी एक पॉइंटर है जो पॉइंट कर सकता है उसी के जैसे अपने जैसे के नोड, ठीक है। तो ये डेटा स्ट्रक्चर, ये डेटा टाइप हमने बना लिया जिसे हम नोड कह रहे हैं। कोई भी नाम दे दो, D W link list D L L दे दो, कुछ भी तुम्हारा मर्जी, ठीक है। अच्छा, इसका कोई लॉजिकल सीक्वेंस नहीं, फॉरवर्ड आगे होगा बैकवर्ड कुछ नहीं, तुम struct node star forward comma star backward भी कर सकते थे। मैंने इसीलिए इसको ऐसे डिज़ाइन किया ताकि मैं जैसे मैं विजुअलाइज कर रहा हूँ नोड को उसी तरह से मैंने लिखा है। ऑलराइट, फिर हमारे पास दो ग्लोबल पॉइंटर्स हैं, एक है स्टार्ट किस तरह के, उसी तरह के बॉक्स को पॉइंट कर पाएंगे, एक स्टार्ट और दूसरा एंड। शुरुआत में हमने दोनों को नल कर लिया हुआ है, राइट। और मैंने एक फंक्शन लिया है क्रिएट, पहले डेटा स्ट्रक्चर को क्रिएट करना है, फिर इंसर्ट, वही वाला सर्च आइटम सर्च करके फिर हम एक पर्टिकुलर नोड इंसर्ट करना है, del del for delete and display. And ये तो आसान सा है, वो पहला वीडियो में भी देखा होगा तुमने। तो ये जस्ट कुछ नहीं, एक मेन्यू शो करने के लिए कि क्रिएट कर सकते हो, इंसर्ट डिलीट डिस्प्ले, अपना चॉइस दो। तो स्कैन करके एक बार चॉइस लिया, वाइल लूप जब तक कोई फाइव नहीं प्रेस करता तो ये स्विच केस में चलता रहेगा, फंक्शंस बुलाएंगे, ये सब मुझे बताने की शायद ज़रूरत नहीं है। और दो बार स्कैन एफ इसीलिए लिया है कि एक बार लूप के अंदर जाने के लिए और फिर लूप को बार बार चलाने के लिए हर बार चॉइस नया लेना पड़ेगा। यहाँ चाहो तो एक मैसेज डाल दो print F, again re enter choice, इस तरह से दे सकते हो। ओके, तो हम क्रिएट फंक्शन में आए हैं, ठीक है। आ, ये याद होगा टेम्पोररी एक पॉइंटर बनाया। टेम्पोररी पॉइंटर बनने से क्या मेमोरी बन जाता है? नहीं, उसके लिए क्या करना पड़ता है, मैलॉक फंक्शन इस्तेमाल। I hope you remember. तो मैलॉक मेमोरी एलोकेट, तुम ऑपरेटिंग सिस्टम को रिक्वेस्ट कर रहे हो मुझे मेमोरी एलोकेट करके दो रन टाइम के समय, है ना। तो size of struct, size of मतलब कितना अमाउंट ऑफ मेमोरी, ये साइज़ ऑफ ऑपरेटर पता कर लेगा तुम्हारे डेटा टाइप से कि कितना साइज़ चाहिए, और फिर उससे तुम कह रहे हो कि जो दोगे वो मेरा एक पॉइंटर पॉइंट करेगा, वो पॉइंटर किस तरह का है वो भी तुमने बता दिया, और जिसका नाम है टेम्प, ठीक है। तो सपोज़ तुम्हें दे दिया गया है एक एक मेमोरी जितना तुम्हारा चाहिए उतना साइज़ देख के दे दिया गया है। अब टेम्प पॉइंट कर रहा है उस मेमोरी को, ओके। बाई चांस हो सकता है कि फ्री पूल खाली ना हो या पूरा मेमोरी भर चुका है तो तुम्हें नहीं मिलेगा, टेम्प नल लौटाया जाएगा। जब ये लोग, जब कोई फॉल्ट होता है या तो मेमोरी नहीं रहता है तो ऑपरेटिंग सिस्टम तुम्हें नल लौटा देता है, नल लौटा देता है मतलब कोई मेमोरी मिला नहीं तुम्हें, तो उस केस में ओवरफ्लो बोल के रिटर्न। अदरवाइज़ तुमने बोला कि आ, क्या डेटा इंसर्ट, डेटा क्या इंसर्ट करना है वो दो, तो मैंने टेम्प के इंफॉर्मेशन पार्ट में ले लिया, सपोज़ मैंने लिया टेन, ठीक है। Start equal to null, yes start is null because this is the first node. तो क्या करो, टेम्प का बैक को नल कर दो। याद रखना हमेशा बैक फॉरवर्ड दोनों के बारे में सोचना है। टेम्प के फॉरवर्ड को नल कर दो, स्टार्ट भी यही एंड भी यही, तो ये दो पॉइंटर जो है ग्लोबल, वो क्या होगा, ये स्टार्ट और यही है एंड, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट टाइम गए तुम फिर क्रिएट फंक्शन बुलाए तो फिर से एक बार टेम्प तो उड़ जाएगा जब तुम फंक्शन से निकल जाओगे, तो फिर टेम्प वापस से क्रिएट होगा, तुमसे डेटा मांगा जाएगा, तुमने दिया, फिर स्टार्ट क्या नल है नहीं तो ये एल्स पार्ट में जाएगा। टेम्प का फॉरवर्ड को नल कर दो क्योंकि आगे कोई है नहीं, और फिर टेम्प का बैक को एंड कर दो, है ना, ये वाला, तो टेम्प का बैक एंड को ये करेगा। एंड के फॉरवर्ड में टेम्प, एंड कौन सा है, ये वाला, एंड के फॉरवर्ड में टेम्प कर दो, तो दोनों पॉइंटर ठीक हो गए। अब क्या, end equal to temp, end आगे बढ़ गया। एक बार लास्ट फिर से हम फंक्शन से गए तो टेम्प उड़ गया, फिर आए तो टेम्प क्रिएट हुआ, मेमोरी बना, और फिर तुमने डेटा मांगा, डेटा दिया गया है, तो क्या स्टेप है, क्या स्टार्ट नल है, नहीं है, तो क्या करना पड़ता है, सबसे पहले टेम्प का फॉरवर्ड को नल कर देंगे, टेम्प के बैक को एंड कर देंगे, एंड का फॉरवर्ड को टेम्प कर देंगे, एंड को क्योंकि ये ग्लोबल वेरिएबल है। तो मैंने दो पॉइंटर रखे हुए हैं, एक स्टार्ट और एक एंड, ठीक है। और इससे क्या होता है कि मैं डायरेक्टली इंसर्ट कर रहा हूँ पीछे की तरफ, ये फीफो जैसा ही बन रहा है, राइट, ओके। लेकिन इंसर्ट क्रिएट फंक्शन तो फीफो जैसा बिहेव करेगा, लेकिन अगर तुमने कहा इंसर्ट फंक्शन बुलाओगे तो तुम पहले मैं मांगूँगा किस आइटम के बाद क्या इंसर्ट करना है, तो चलो वो देखते हैं। अच्छा, ये हो गया इंसर्ट वाला कि पर्टिकुलर तुम नोड बताओ, मैं उस नोड के बाद इंसर्ट करने वाला हूँ। तो फिर अच्छा, तो ऐसा कुछ है, यहाँ पे है टेन, यहाँ पे ट्वेंटी, ट्वेंटी, यहाँ पे आइटम मैं बता रहा हूँ थर्टी, यहाँ फोर्टी। तो फिर क्या किया, तो फिर से तुमने बोला कि टेम्पोररी एक पॉइंटर बनाओ, टेम्पोररी पॉइंटर बन गया। फिर उसके बाद मेमोरी एलोकेट हो गया। फिर अगर टेम्प ये वाला पोर्शन बताने की ज़रूरत नहीं, तो अब तुम पूछ रहे हो कि सर्चिंग आइटम क्या है। सपोज़ मैंने बोला सर्चिंग आइटम है हमारा, सर्चिंग आइटम है हमारा ट्वेंटी, मतलब ट्वेंटी के बाद इंसर्ट करना है, ठीक है। अच्छा, तो after which item, search item twenty, तो lock equal to start, start एक वेरिएबल तुम्हें याद होगा ग्लोबल, और ये है एंड, है ना। तो स्टार्ट के सामने लॉक को डाल दिया। अब जब तक लॉक का इंफॉर्मेशन सर्च आइटम मैच नहीं करता या लॉक नल नहीं हो जाता, ये आगे बढ़ता रहेगा। Lock equal to lock forward, ये एरो याद होगा कि एक नोड के अंदर का ये इन्फो फॉरवर्ड और लॉक बैकवर्ड को मैनिपुलेट करने के लिए तुम्हें इस एरो का ज़रूरत है, और इसका क्या मतलब है मैंने लास्ट वीडियो में बताया है। तो लॉक करते करते ये लॉक नहीं तो क्या होगा, लॉक लॉक फॉरवर्ड फॉरवर्ड पकड़ के यहाँ आ गया, हमें मिल गया, हमें जो डेटा जो सर्च आइटम है वो मिल गया। अब मैं एक चीज़ स्किप कर गया था, भूल गया था, तो मैंने इसको ऐसे लिख लिया है कि डेटा टू इंसर्ट, क्या इंसर्ट करना चाहते हो। सपोज़ मैं 25 इंसर्ट करना चाहता हूँ, ठीक है। तो वो किसमें, यहाँ आइटम की कोई ज़रूरत नहीं, तुम डायरेक्ट क्या करो, टेम्प के इंफॉर्मेशन, याद है एक टेम्पोररी क्रिएट करके रखा हुआ है हमने, तो टेम्प का इंफॉर्मेशन में डायरेक्ट ले लो। तो ये आ गया टेम्पोररी 25 आ गया। अब 25, अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें इन दोनों के बीच में इसको जोड़ देना है ना। तो क्या करोगे, पहले टेम्प जैसे एल्गोरिदम में कहा है, इसको इसके साथ जोड़ो, इसको इसके साथ जोड़ो, टेम्प के फॉरवर्ड इक्वल टू इसका, इसका तो तुम्हें मेमोरी एड्रेस पता है, लेकिन इसका मेमोरी एड्रेस पता कर सकते हो बिल्कुल, कैसे, कहाँ से, लॉक के फॉरवर्ड पार्ट से, है ना। तो क्या कर रहे हो तुम, टेम्प का जो ये ठीक कर रहे हो, टेम्प, टेम्प, टेम्प का ये ठीक कर रहे हो, तो क्या कर रहे हो, टेम्प का फॉरवर्ड लेफ्ट साइड में, तो that means ये मॉडिफाई होने वाला है ना। टेम्प का फॉरवर्ड में क्या करोगे, टेम्प का फॉरवर्ड में इसका एड्रेस कॉपी करोगे। इसका एड्रेस कहाँ से मिलेगा, लॉक के फॉरवर्ड से।
फिर टेम्प का back equal to lock, temp का जो बैकवर्ड है वो क्या करोगे, लॉक, तो ये तो जुड़ गया, लेकिन अब क्या ठीक करना है, इसका सामने का और इसका बैकवर्ड ठीक करना है। तो कैसे, यहाँ पे इसका एड्रेस कैसे मिलेगा मुझे, इसका एड्रेस मिलेगा इस तरह से, लॉक के फॉरवर्ड, लॉक के फॉरवर्ड से मुझे इसका एड्रेस मिल गया। उसका क्या ठीक करना है, बैकवर्ड, तो देख लो ये अलाउड है सी में, एरो ब्रैकेट देना, क्योंकि इससे उसे प्रायोरिटी मिल जाएगा, क्या कौन सा काम पहले करना, पहले लॉक का फॉरवर्ड वाला एड्रेस लेके आएगा, फिर उसका बैकवर्ड को चेंज करना है, और वो कौन होगा इसके बैकवर्ड में कौन, अब ये नहीं, ये बैठने वाला है, तो सॉरी न्यू लिख दिया मैंने, न्यू नहीं होगा, ये टेम्प होगा, हम्म तो टेम्प होगा। और लॉक का जो फॉरवर्ड है, लॉक का फॉरवर्ड ये है, उसको लेफ़्ट में लिखे हो तो ये मॉडिफाई होगा, लेफ़्ट का फॉरवर्ड में कौन बैठेगा, न्यू, फिर से न्यू लिखा, यहाँ पे टेम्प होगा, क्योंकि मैं एल्गोरिदम देख के कर रहा था तो इसीलिए वेरिएबल का नाम कुछ गड़बड़ हो गया। ऑल राइट, कुछ उसी तरह से अब हम लोग डिलीट करने वाले हैं। पहले तो पॉइंटर किया स्टार्ट में, अगर न पहला ही नोड माने स्टार्टिंग नोड ही नल है तो फिर तो अंडरफ्लो होगा नहीं डिलीट। फिर तुम पूछो कि क्या डिलीट करना है आइटम, सर्च आइटम, तो जब तक वो नहीं मिल जाता तुम क्या कर रहे हो, टेम्प को आगे बढ़ाते जा रहे हो। सो एक सिचुएशन ऐसा आएगा, सपोज़ ये वाला आ, ये है टेम्प, मतलब मैं ढूंढ रहा हूँ सर्च आइटम जिस चीज़ को, सपोज़ कोई मुझे कह रहा है ट्वेंटी डिलीट कर दो, तो ट्वेंटी सर्च कर रहा हूँ, सर्च करते करते अगर मिल गया तो वेरी गुड, नहीं मिला तो बोल देंगे नोड नहीं मिला, डिलीट नहीं हो सकता। अदरवाइज़ क्या करेंगे हम लोग, टेम्प को उड़ाना है ना, मिडल से टेम्प को उड़ा देना है। सो that means इसका कनेक्शन इसके साथ और इसका बैक ये करेगा, और कोई किसी को नहीं, इसका बैकवर्ड जैसा है वैसे रहेगा, इसका फॉरवर्ड जैसा है वैसे रहेगा, खाली इसका बैकवर्ड चेंज होने वाला है और इसका फॉरवर्ड चेंज होने वाला है। सो, क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ जाते हैं, इसका एड्रेस कहाँ से मिलेगा, मुझे टेम्प के फॉरवर्ड से मिल जाएगा, टेम्प के फॉर अच्छा पहले ये कर लेते हैं, ठीक है। तो टेम्प का बैक, टेम्प का बैक कौन है, ये है, इसका एड्रेस मिल गया। उसका क्या चीज़ चेंज करोगे, फॉरवर्ड चेंज करोगे ना, ये वाला पोर्शन चेंज करोगे, और वो कौन होगा, इसका एड्रेस, इसका एड्रेस कहाँ से मिलेगा, टेम्प का फॉरवर्ड से, सिंपल। और फिर ये तो ठीक कर लिया, अब कौन सा, ये वाला, इस यहाँ पे पहुँचने के लिए क्या करोगे, टेम्प का फॉरवर्ड, उसका एड्रेस मिल गया, उसका क्या चेंज करोगे, बैकवर्ड चेंज करोगे, बैकवर्ड कौन होगा, ये होगा, इसका एड्रेस कहाँ से मिलेगा, टेम्प के बैक से मिल जाएगा। और फ्री टेम्प, फ्री टेम्प करने से वो जो मेमोरी एड्रेस है वो अवेलेबल लिस्ट में लौट जाएगा, ठीक है ना। लास्ट ये जो है डिस्प्ले फंक्शन, डिस्प्ले फंक्शन में हम हमारा जो लिंक लिस्ट बना हुआ है उसके अंदर जो भी डेटा है वो शो करेंगे।
ठीक है, यहाँ पे टेन ट्वेंटी जो भी है तो हम क्या करते हैं, टेम्प को स्टार्ट, that is temp को यहाँ पे पॉइंटर को ले लेते हैं। स्टार्ट अगर नल हुआ तो लिंक लिस्ट खाली है बता देते हैं, अदरवाइज़ जब तक टेम्प नल नहीं हो जाता इंफॉर्मेशन प्रिंट करो और ये साइन दे दो, आ, दे सकते हो नहीं दे सकते तुम्हारी मर्ज़ी। तो जैसे कि टेन प्रिंट होगा, फिर ये प्रिंट होगा और फिर temp equal to temp forward, forward पकड़ के ये आगे बढ़ जाएगा, आगे बढ़ जाएगा, आगे बढ़ जाएगा। इसके आगे क्या है, नल है, तो एक टाइम पे टेम्प नल हो जाएगा, तब ये रुक जाएगा। और यहाँ पे कितने एक्स्ट्रा सिंबल्स आ जाएंगे, फोर्टी के बाद, सॉरी फोर्टी के बाद ऐसा आ जाएगा। तो फिर हमें क्या करना है, ये एक्स्ट्रा सिंबल्स को मिटाना है। तो मैंने तीन बैक स्लैश दिए हैं क्योंकि कर्सर यहाँ पे है, एक बैक स्लैश, दो बैक स्लैश, तीन बैक स्लैश, और उसको मैंने ओवरराइट कर दिया किस चीज़ से, डॉट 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 से। तो ये उड़ जाएगा, डॉट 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 दिखेगा, या फिर तुम यहाँ पे तीन स्पेस डाल दो तो भी चलेगा, ठीक है। अच्छा ऐसा करते हैं, तो क्या हम लोग ये कर सकते थे, temp not equal to null की जगह हम लोग यहाँ पे start not equal to null और यहाँ पे टेम्प ना करके स्टार्ट इक्वल टू स्टार्ट का फॉरवर्ड ये भी कर सकते हैं। यहाँ पे भी स्टार्ट, बिल्कुल देख लो, यहाँ पे टेम्प का कोई ज़रूरत नहीं, स्टार्ट ले लिया, ठीक है। स्टार्ट का, का क्या स्टार्ट नल है, नहीं, तो स्टार्ट का इंफॉर्मेशन, स्टार्ट का इंफॉर्मेशन प्रिंट कर दो, स्टार्ट का इंफॉर्मेशन टेन प्रिंट होगा, फिर स्टार्ट इक्वल टू स्टार्ट यहाँ आ गया, स्टार्ट यहाँ आ जाएगा, स्टार्ट यहाँ आ जाएगा, स्टार्ट यहाँ आ जाएगा, नल हो जाएगा। एक बार तो तुमने काम करवा लिया, लेकिन ये तो ग्लोबल वेरिएबल है ना स्टार्ट, तो तुमने जो चेंजेस किए वो परमानेंट हो गए। अब अगर मैं तुम्हें पूछूं कि मुझे फर्स्ट नोड पे ले चलो, नहीं ले जा सकते, क्योंकि फर्स्ट नोड जो वेरिएबल जिस पॉइंटर ने रखा हुआ था उसको तुमने बर्बाद कर दिया। तो that is why हमने टेम्पोररी एक पॉइंटर लिया है। टेम्पोररी बर्बाद हो जाए मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जब फंक्शन से मैं निकलूँगा वैसे भी वो बर्बाद हो जाएगा, लेकिन मुझे जो ग्लोबल वेरिएबल्स प्रिजर्व करने हैं वो हैं स्टार्ट एंड एंड, है ना। तो ये था हमारा प्रोग्राम। Thank you.